हेलो दोस्तों, मेरा नाम कुंदन है, मेरा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज के वीडियो हम जानने वाले हैं कि हम train ticket kaise banate हैं। अगर दोस्तों आप भी घर बैठे अपने mobile phone se train ticket बनाना चाहते हो तो दोस्तों इस वीडियो के बार ध्यान से देखना, शुरू से लेकर के लास्ट तक देख लेते। अगर इस वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक देख लेते हो तो दोस्तों आप घर बैठे Online अपने mobile phone se मतलब train ticket बना सकते हो, train ticket बना सकते हो, चाहे वो रिजर्वेशन हो, चाहे दोस्तों एसी में, चाहे थर्ड एसी में, चाहे स्लीपर में, किसी में भी आप Online टिकट बना सकते हो। लेकिन कैसे बनाएंगे आपको हम इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप करके बताएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर देना और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं ऐसे वीडियो इस चैनल पे अपलोड करते रहता हूं। तो हमारे वीडियो को ध्यान से देखना, थोड़ा सा भी पार्ट को स्किप मत करना। ले चलता अपने फोन के स्क्रीन पे, वहां पे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप करके पूरी जानकारी देंगे कि हम किस तरह से अपना train ticket banate हैं।
आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस ऐप्स का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर लेना। उसके बाद कुछ इस तरह से खोलना। उसके बाद आपको क्या करना है, इस ट्रेन वाले पे आइकन पे एक बार क्लिक करना। क्लिक करने के बाद यहाँ पे बुक ट्रेन पे दोस्तों एक बार क्लिक करना। जैसे ही आप बुक ट्रेन पे क्लिक करोगे इस वाले पे, उसके बाद देखो आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अपना जहाँ से आप जाओगे वहाँ पे इस पे सेलेक्ट कर लेना। जैसे कि हमें यहाँ से क्यूल से जाना है आनंद विहार, तो यहाँ से मैंने आनंद विहार डाल लिया हूँ। आप जो इसमें डेट सेलेक्ट कर सकते हो, आपको मतलब किस किस तारीख को जाना है, उसका सर्च ट्रेन पर क्लिक कर देना। जैसे आप सर्च ट्रेन पर क्लिक करोगे देखो आपके सामने डेट आ जाएगा, वहाँ से अपना डेट सेलेक्ट कर लेना किस तारीख को आपको टिकट बनाना है। उसके बाद देखो आपके सामने कुछ इस तरह से सर्च ट्रेन पे क्लिक करोगे, जैसे इस पे क्लिक करोगे सर्च ट्रेन पे तो आपके सामने देखो कुछ इस तरह से यहाँ पे ट्रेन का नाम आ जाएगा। उसके बाद आप रिफ्रेश वाले पे जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे जिस तारीख को मतलब आपका ट्रेन का मतलब सीट खाली रहेगा वहाँ पे देखो शो करने लग जाएगा। देखो यहाँ पे कुछ इस तरह से शो करेगा। जैसे यहाँ पे मैं सर्च कर रहा हूँ, अभी देखो मैं इस पर सभी ट्रेन पे यहाँ का नाम है जैसे बाबा बैद्यनाथ धाम एक्सप्रेस।
उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा, जैसे रिफ्रेश वाले पे क्लिक करते हैं देखो हमारे सामने कुछ इस तरह से आ जाता है। उसी तरह से यहाँ पे अपना दोस्तों यूजर आईडी डाल लेना। जैसे आप किसी को सेलेक्ट करोगे तो यूजर आईडी डाल करके यहाँ पे पासवर्ड डाल करके आप लॉगिन कर लेना पहले इस इस ऐप्स को। उसके बाद लॉगिन करने के बाद जैसे यहाँ पे हम लॉगिन पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद हमारे फ़ोन पे दोस्तों एक ओटीपी आएगा। ओटीपी को आपको भी इसी में फिल कर देना। जैसे यहाँ पे देखो इंटर ओटीपी लिखा हुआ आ रहा है, तो इसी ओटीपी में हम अपना ओटीपी डाल देंगे जो भी आपके फ़ोन पे आएगा। तो जैसे कि यहाँ से मेरा ओटीपी अभी एक मिनट में आ जाएगा, नहीं तो एक सेकेंड या दो सेकेंड में आ जाता है, मतलब साठ सेकेंड के अंदर आ जाता है ओटीपी। तो यहाँ से ओटीपी वेरीफाई हो जाएगा। वेरीफाई होने के बाद देखो हमारे सामने अगला पेज कुछ इस तरह से आ जाएगा खुल करके। उसके बाद यहाँ से दोस्तों ओटीपी डाला। ओटीपी डालने के बाद हमारा देखो यहाँ पे खुल के आ गया कुछ इस तरह से। उसके बाद आपको क्या करना होगा, जो भी आपको ट्रेन को चेक करना है, जैसे कि मुझे इस ट्रेन में टिकट बनाना है, मतलब बाबा बैजनाथ धाम एक्सप्रेस में, तो यहाँ से मैंने उसको सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद देखो यहाँ पे मतलब रिव्यू जनरली डिटेल पे हम एक बार क्लिक करेंगे तो देखो हमारे सामने कुछ इस तरह से आ जाता है। उसके बाद यहाँ पे पैसेंजर का नाम डाल देना, यहाँ से मैं अपना पैसेंजर देखो नाम डाल दिया हूँ। उसके बाद नीचे एज डाल देना, जितना एज हो रहा होगा। उसके बाद मेल फीमेल सेलेक्ट कर लेना, यहाँ पे नेशनल इंडियन सेलेक्ट कर लेना। उसका सीट दोस्तों सेलेक्ट करना, ऊपर का चाहिए, मिडल का चाहिए या नीचे का चाहिए, जो भी चाहिए आपको सेलेक्ट कर लेना। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से दोस्तों एड पैसेंजर पे नहीं तो आगे यहाँ से बढ़ जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाता है खुल करके। उसके बाद यहाँ से आपको पेमेंट कर देना होगा, मतलब किस तरह से आप पेमेंट करना चाहते हो, ऑनलाइन करना चाहते हो तो यहाँ से आप ऑनलाइन कर सकते हो। अगर आप ऑफलाइन करना चाहते हो तो यहाँ से आप ऑफलाइन भी कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों आपका टिकट बन जाएगा। इस तरह से दोस्तों आप भी घर बैठे अपने mobile phone से Online ticket बना सकते हो। यहाँ पे देखो एक ओटीपी डालोगे, मतलब कंफर्म करने के लिए एक ओटीपी डालना होता है। ओटीपी डालते ही देखो आपका टिकट बन जाएगा। उसके बाद पीएनए नंबर, सारे नंबर आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों देखो यहाँ से मैं अपना ओटीपी डाला हूँ। जैसे मैं ओटीपी डालूंगा डालूंगा तो दोस्तों हमारा टिकट कंफर्म हो जाएगा। मतलब 500 देखो सड़सठ रुपये लगेगा। उसके बाद प्रोसेस टू पे पे हम क्लिक करेंगे। जैसे कि यहाँ पे देखो बता भी रहा, मतलब प्रो, प्रोसेस टू पे। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद यहाँ से एस कर देंगे। एस करने के बाद देखो हमारे सामने कुछ इस तरह से आ जाता है खुल करके। उसके बाद आपको जिससे करना है, जैसे कि ऑनलाइन क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड या किसी से भी करना, चाहे ईएमआई कार्ड से, चाहे किसी से भी करना होगा, इंटरनेशनल कार्ड, नेट बैंकिंग, तो यहाँ से आप किसी से भी कर सकते हो। तो मैं दोस्तों यूपीआई से करता हूँ, तो मैं यूपीआई से मैं भी कर देता हूँ। देखो पेमेंट, पेमेंट करने के बाद हमारा दोस्तों टिकट बन जाएगा, कंफर्म हो जाएगा। यहाँ से दोस्तों आप भी इसी तरह से आप भी टिकट बना सकते हो।